हेलो इस्टु सिक आम्धू इस्टु इसम बात करेंगे the remaining part of Resource and development reminder इस्टु इसका हमने मुत फर्स्ट पार्ट उप nutritional कर दिया है और उस पार्ट में एहमने निकार । मिने रिस्वर्स और उसके टाइसट को हमने डिस्क्राइब किया है आज हम डिस्क्राइब करेंगे इसके जो बचे हुए पोर्शन है तो दिस इदा वीडियो नंबर सेकेंड आफ दिस चैप्टर, I hope you will like this video, if any confusion, or any query, or any question, you can comment to me. Students, a book name, Small is Beautiful, is wrote by Sumeser, Sumeser, okay, so this book can be asked in your exam, who wrote the book, Small is Beautiful, then your answer is Sumeser, you must remember these spellings, okay, let's go forward, Students, now today, we discuss land resources, you all have known, every activity which is related to economic and non-economic activity, be done on the land, we also make our buildings, our homes, our schools, our roads, our railways, our transport, agriculture, mining, so many more, be done on the lands, if land is not, then how can we think about our life, Okay, so this is the data of land, this is the data of land, how many percentage of land in India is a, among them 43% is a plains area, So now, our country is called the agriculture area, agriculture country, now second, the 30% is a mountains, okay, and 27% is a pletive, Students, आपने देखा कि 43% जोकि सबसे ज्यादा plains area हमारे हाँ पाया जाता है, इसलिए हमारे हाँ agriculture बहुत होता है, और agriculture होने के कारण ही हमारा जो देश है, इसको agricultural country बोला जाता है, ठीक, दूसरी बात यह है कि हमारे हाँ मिनेरल से भी बहुत सारी पाया जाते हैं, आपने देखा कि हमारा 27% प्लेटु बाता है तो प्लेटु में ही इसलिए सबसे बेस्ट हमारी है, 30% हमारे हाँ प्रोक्स के mountains area है, जिसमें कि हम अपने सारी activities वर्क करते हैं, आपने देखा हुगा कि हमारे थे बाता है, आपने देखा हँगा कि जो हमारे बाता है, मिनरल से हैं वो ज्यादा तर आपको प्लेटी उरिजिम मिलेंगे फॉसल फ्योज हमारे प्रेट्रोलियम और फॉरेस्ट एरिया यह सभी हमारे रिसोर्स होते हैं किसी भी कंट्री के लिए उसकी एकोनामिक ग्रोथ को मजबूत करने के लिए तो सबसे बेस्ट हमारे यहां क्य आपको यहां पर फॉरेस्ट एरिया है जहां पर फॉरेस्ट एरिया है next one is a B point, land put ook to non agricultural use e Commander buildings, roads, factories you have also seen a vast area of land is covered by agricultural uses but a vast area also covered by the non agricultural uses लगाओगी अपने देश के ही लाइंड पर अब क्या करते हैं कि बहुत बड़ा सा एरिया एक फैक्टरी के लिए कवर किया जाता है जिस पर हम बहुत सारी एक्रिकल्चर एक्टिविटीज कर सकते हैं नेस्ट हमारा होता है आपने देखा को रोड्स बनाने में भी बहुत लैंड यूज की जाती है फैक्टरी लगाने में यह सारी यूजिज हैं लैंड के नेस्ट हमारा है अधर अनकल्टिवेटेड लैंड इंक्लिवडिंग फालो लैंड कि स्टुडेंड्स फालो लैंड वो लैंड होती है जिस पर कि हम एकलचर करते रहते हैं और पिर एक दो साल के लिए उस पर हम्งशनी नहीं करते हैंसमजी बात को आप मेंस वह हम वेकार नहीं छोड़ कि छोड़ देते हैं इससले छोड़ कि एक कि अपनी वो क्वालिटी को फिर से मेंटेन कर सके फिर से उसमें कुछ पावर आ सके कि जिससे हम नई फासल फिर से ले सकें उसमें नेस्ट वानी जाए लैंड अंडर मिस्लेनियस ट्री क्रॉप्स ग्रोव नाट इंक्लिउट इन नेट सोन एरिया इस्टुडेंट्स यहां पर बात करहे हैं कि जो हम लैंड हमारे पास है उसमें आपने देखांगा कि कई सारे ऐसे पेड़怎麼了 करते हीजिनका की भी नई नहीं cosme rav projet करते हैं नेट सोन एरिया मतलब हुगा कि जिसकोर हम कोई चीज उगाते हैं कांटीनू फसल उगाते हैं तो तो नहीं इंकलूट होगा इसमें मिस्ट हमारा है काल्चर रेवाल वेस्ट लैंड लेफ्ट अनकल्टिबेटेड मोर दन फाइब यहां पर क्या है कि कुछ ऐसे जमी जिस पर कि हम जानौ लोग चराते हैं जाब क्याख़ते हैं उसको भी हम फालुञ लैंड में इंकलूड करते हैं और वाष्ट लैंड को भी हम फालुण रेफ्ट में कबर की गई है फिर बेरन एंड वेस्ट लेंड में फिर लेंड पुट नॉन एगरिकल्चरल में तो इस तरीके से आपको यह पॉइंट जुरूर याद रखें ने स्थाफ चलते हैं अब आउड़ दा फालो लेंड्स अब भी आपने उपर देखा कि मोर रेंड फाइब था लेकिन अब यहाँ पर कर रहें कुछ ऐसी भी जमीने हैं जो कि एक साल या उससे भी कम टाइम के लिए छोड़ी गई है परती हैना मैं उस पर हमने भी अगरिकल्चर नहीं किया है दूसरी है अर्दा देन करेंट फालो लेफ्ट अनकल्टिबेटट फॉर दा पास्ट वन टू फाइब एगरिकल्चर लियर और कुछ ऐसी जमीने हैं जो कि एक से पान साल के बीच में छोड़ी गई है इसमें आप ज़्यादा कंफूज मत होई है बट आप इतना ध्यान दे नहां रखना है कि land utilization कहां कहां पर होता है ने स्ट आपका है जो important है आपके लिए वह है नेट सोन एरिया स्टूदेंड्स नेट सोन एरिया में हम ऐसी फशल जो गाते हैं once in an agricultural year एक साल में जो हम फसल उगाते हैं वह फ्लस उसे हम नेट कर जोड़ देतें किया नेट सोन एरिया अग जो हम पूरे साल उगाये रहते हैं दोनों को अगर हम जोड़ देंगे तब जाकर के हमारा क्या हो जाया for the grass crop area okay students let's go forward now this topic is land use pattern in India here are two figures which help you to understand about the land pattern use now we see one by one each of them now forest तो यहां पर आपको पूरा डेटा दिया गया है और उनके टाइस आपको बताए गये हैं नेस्ट आपका है इसका भी डेटा यहां पर दिया गया इसको देख लिजेगा कोई बिशेस इंपॉर्टेंट नहीं है बट यह है कि आपको इसको ध्यान में रखना पड़ेगा तो अगर आप आंसा लिखते हैं यह डेटा उसमें डालते हैं लिखते हैं तो आप कहां सा This week you must remember this it may be asked in a body young by the CBC you must remember this the national forest policy Next topic we discuss about the land degradation and the conservation measures Okay students Now the students, first we discuss about the land degradation The removing of top soils by the human activity or the natural activity is known as the land degradation such as by the flood, students बाढ़ हती है तो उसकी वाजा से भी land degradation होता है grazing of animals, moving bins, these are the main types, main factors that degradate the lands and also some human activities such as deforestation, overgrazing, mining, quarrying have to contribute significantly in land degradation, so you must remember these points if the question has been asked by the CBC what is the land degradation, so you ask the definition of land degradation that was told by me and also you mention these points in your answer next, so it is very necessary to conserve our lands, how we can conserve, we can conserve by these measures, such as the eforestation, if deforestation हम करते हैं तो उसकी जगा हमको eforestation करना चाहिए, eforestation means planting of more and more trees, overgrazing mining जो होती है, इसको हमको रोकना पड़ेगा, okay, कि overgrazing नहीं होने पाए, mining, mining तो हम नहीं रोक सकते हैं, बट यह कर सकते हैं, कि जो mining करके हम land ऐसे छोड़ देते हैं, उसको किसी ना किसी तरीके से हमको bound करना पड़ेगा, कि लोग वहाँ पड़ना जाएं, या उन पर कुछ ने कुछ पेड़ पोधिम को लगा दिने चाहिए, जिससे कि वहाँ की land cut करके आगे ना जाने पाए, क्वेरिंग या जो भी हम कुछ करते हैं, उन सब चीजों को भी हमें एक बार ध्यान में रखना होगा। यहीं कुछ मेजर्स हैं जिनको में ध्यान रखना पड़ेगा। तो क्वेरिंग टू हैप कांटिबूटे सिग्निफिकेंटली। विससे कहीं कहीं पर हमें पत्थर ख सब्सक्राइब करते हैं वह हमारा क्या है वह हमारा स्वेल है। तो यहां पर हमें इस सिज्चु को ध्यान वरखना होगा। जब एक स्वायल का निर्माण होता है तो सबसे पहले जो नीचे मोटी रॉक्स होती है जिस पर वो पूरा रुका रहता है उसको हम पारेंट रॉक बोलते हैं। फिसको उपर होता है हमारा पारेंट रॉक मैटेर या फिर अपर सोयल या फिर स्वायल ओके स्टुटेंस तो यह स्टेक्चर आप भ्यान रखना इसकी वजह से आप अपने आंसर को कंपेट कर सकते हों। और समय कम्हां से ज़्यूऊ करा दुटेंस तो बॉक्स непोजने फिर यह यह जोंद नाफ इन नदर्म प्लेंस में जूपी है अना बिहार जारखन तो यह सारी जो एरिया आपके है यह आपके नदर यह सबसे important soil है क्योंकि यह बहुत fertile होती है और यहां पर जुमेंट कुराप्स हैं ग्राउन नट्स वीट सुगर कें राइस पल्सेस जूट जूट जब आप स्वाइल को पढ़िए गा तो यही पॉइंट आप डाड़िएगो उसमें सबसे पहले पाउंड कहां पूर मिलती है उसके क्या मेंन करेक्टरिस्टिक्स और किस तरह की फसली उसमें उगा सकते हैं तो इस तरीके से आप आप स्वाइल को बहुत अच्छे से याद कर सकते हों कि सम्थिंग सियर लाइक कि दा इंडस्ट गंगा और ब्रह्पुत्रा दीज आल स्वाइल आसु इस्टेंड इंड राजस्थान गुजरात तो यह चीज आपको ध्यान में रखना है अभी हम जब इंडिया के मैप में देखेंगे तो सब कुछ कंफर्म हो जाए तो इस्टुटेंट्स आपको इन सब चीजों को बहुत ध्यान रखना है यह आपके बुक का मेटर है इस्टुटेंट्स यहां पर आप देखें इस स्वाइड के कुछ फीचर्स हैं जैसे कि दुआर्स चौस और तराई रिजन इस्टुटेंट्स यह वो एरिया है जब रि रिवर्स निकल कर आती हैं तो माउंटेंज जब प्लेंट में आती हैं तो उसके बाद जो पानी फैल जाता है प्लेंज में वहां पर रिजन उसका हम बंद बोलते हैं तराई रिजन चली तो इस्पेसली दिस स्वाइल इस डिवाइड इंटो टू पार्स नावदा भांगर और खादर यू आल्सो नो अबाऊट लएउड बहांगर स्वाइल है कर से इतना दियार रखें कि भांीड जो पती है वह वहीं पर घाटर होती है वो new soil होती है students ओके तो यहाँ पर आपको इमें चीज ध्यान में रखना है नाव students the next soil is a black soil अब ब्लेक स्वाइल found central and north western regions of south plateau characteristics it is made of the lava इसलिए इसका color black होता है लाव में जब बैलकेनों फटते हैं students तो उनके नीचे से जो material से गिरते हैं वो black color में या brown color में हो जाते हैं तो वो especially convert हो जाते हैं black soil में okay and the main crop is the cotton and sugar cane इसको बोला जाता है कि इस students इस soil का जो अधर नेम से वो black cotton soil भी बोला जाता है कभी कभी भी question आता है कि this soil is known as the cotton soil your answer is black soil and एक चीज़ और देहां रखें आप black in colors and also known as regular soil तो यहां पर इसके तीन नाम हो गए black soil regular soil और cotton soil इस मिट्टी में सबसे ज्यादा cotton उगाया जाता है और यह जो पाया जाती है यह आपका play to maharashtra और saurashtra region पाया जाता है okay students now the next soil is a red and yellow soils red soils found southern platew characteristics it is red in color and it is not as fertilized black soil okay क्यों नहीं होती है क्योंकि इसके जो fertility होती है वो कम हो जाती है और इसमें की में क्रॉप्स हैं वो आपकी है ज्वार बाजरा और ग्रावन नट आए सम और फीचर से इसकी हम देखते हैं बुक से students red and yellow soil में आप देखिए तो red soil develops on the crust line is an area of low rainfall तो ऐसा एरिया जहां पर low rainfall होती है वहां की मिट्टी कम-fatile होती है ओके और दिस इस मेनली फाउंड इन डेकन प्लेट यूज तो यह चीज़ें आपको ध्यान में रखना है let's we discuss about the literate soil the main feature of this soil is found Western Ghats and part of Tamil Nadu, Kerala and Karnatak characteristics it is red in color crop grounds coffee tea spices coconuts and rubber so you students you must remember these points that help you to write the correct answer of literate soils students this line is very important literate have been derived from the latin words letter which means bricks यह कई बार question पूछा जा चुका है board में की what is the meaning of literate soils या which words this literate word is derived from या what is the meaning of literate soils या which soil is known which soil means is a bricks तो you can learn these points नाओ दर नेश्ट स्वाइल जा एरिट स्वाइल पर फॉर्म बाइदा बेदरिग आफ राउक्स मतलब हुआ कि राक्स पत्थर होते हैं वो जब धीरी धीरी तोड़ते हैं तो इसको बेदरिंग बोलते हैं Rich insult इसमें सब ज़्यादा नमक पाया जाता है, इसी वज़ा से कोई खास फसल इसमें नहीं हो पाती है, Deficiency of Humus नमी की कमी पाया जाती है, Dears, Mellon, Bajra ये इसके main crops हैं, इसको आप जुरूर देहां रखना, The area is Rajasthan, Punjab and Gujarat, तो आप ए मत कहिएगा कि राजस्थान में Arid Soil ही पाया जाती है, आप कर सकते हैं, राजस्थान पार्टली पंजाब and पार्टली गुजरात, This is the peak of Arid Soil area, आप देख रहे हैं किस तरीके से less vegetation है, और land का जो प्रारूप है कैसा है, And the next one is a forest soil, The forest and the mountain soils are the both in one, It's found in the Himalaya region and in the north-eastern part of country, आपने देखा होगा बेटा कि Himalaya region में सबस्ज़्यादा forest पाया जाते हैं, North East country आपके आसाम, मेघालय, अरुणाचरपरदेश, तरिपुरा मिजोरम, यह जो country यहाँ पर सबस्ज़्यादा आपको forest area मिलता है, Characteristics, this soil is very rich in remains of plants, animals called humus, यह इसमें सबस्ज़्यादा humus पाया जाते हैं, Crops grown, fruits like apple, pear, peach, palm, etc., प्लम, etc., तो यह आपके लिए सबस्ज़्यादा important soil है, इसको अब्ज़र देहां रखना, after alloval soil, Now students, next topic is a soil erosion and soil conservation, Soil erosion means the removing of soil by the action of bind, flowing water, and other various activities, तो हमने आपको बताया था कि कैसे bind, when the storm bins blow, they cut the remove the top layer of the soils, जब बहुत ते जान ही चलती है, तो आपने देखा होगा धूल उड़ती है, तो क्या करती है कि one side के पूरे matter को उठा करके second side में ले जाके transport कर देती है, ओके students, तो यहाँ पर यह है, अब इसमें soil erosion में आपको दो तीन चीज़ ध्यार रखना है जैसे कि एक है पहला गली erosion, यह देखिए, यह गली erosion की पिक है, जहाँ आप आप देखते हैं जब बारिस होती है, तो बारिस की टाइम पर यह ऐसा एक छित्र बन जाता है, तो आहाँ पर आप students देखिए, यह गली erosion है, है न, students, soil erosion का एक पार्ट है भी है, यह आप देखिए, यह नहर या नदी की किनारे का पार्ट है, जहाँ पर मिट्टी flowing water से अपने आप कट कटके धिरी-धिरे, उसी river में या flowing water में समा जाती है, जिसकी वजाद से काफी कुस हम यह है कि how the soil erosion happen, तो you write in your answer, like the deforestation, overgrazing, construction and mining, जो अभी आपको हमने land degradation बताया था, वही सारी point इसमें है, अब इनको हमें conserve कैसे करना है, तो सेम बात है, है न, deforestation है, तुमको deforestation करना है, overgrazing है, तुमको less grazing करना है, construction है, हमें रोकना है, ऐसे places पर जहाँ पर कि buildings न बनाएज़े, जैसे कि hill area में, hill area में जब हम buildings बनाते हैं, तो वहाँ पर land slice का ज़्यादा डर रहता है, third mining, mining को भी हमें रोकना पड़ेगा, तो यह सारी चीज़ें अगर हम करते हैं, तो हम soil conservation बहुत अच्छे सकर सकते हैं, next one is seat erosion, seat erosion में क्या होता है students, जब यह जैसे माल सकते हैं, seat erosion, ठीक न, एक मिट्टी ऊपर की जब परत कड़ कड़ के बह जाती है, तो वहाँ पर हम seat erosion बोलते हैं, अब जब वह ही परत एक गली की रूप में बहती है, okay students, तो हम उसको गली erosion बोलते हैं, okay students, now students, we have complete your chapter, I hope you will understand very well, students, if any confusion or the query, you can contact me, okay students, please like my video and subscribe my channel, okay, have a good day, students, we have a map of India, आपके सामने डिस्कस करने को बचा था, तो आप एक बार देख लीजिए, यह types आप स्वाइल इधर दिये गये हैं, इधर forest स्वाइल है, यह alubial स्वाइल है, red and yellow स्वाइल है, black स्वाइल है, red स्वाइल है, red स्वाइल है, यह सभी area दिये गये हैं, कि UP में या आल में डिस्कस कर लिया है, okay students, तो एक बार आप map जरूर देख लीजिएगा, it helps you to understand variable about the major soils of India, okay students, now bye.